Today's topic is understanding behavior. अब बिहेवियर की टर्म ऐसी है जिससे सुन के एक तो सबसे पहले इंसान के जहन में अपना आप आता है, लेकिन बाज़ औक़ात हम अपने बिहेवियर के बारे में नहीं भी सुनना चाहते या सोचना भी नहीं चाहते। तो चलें हम जो बिहेवियर की बात करेंगे उस पर मैं आपसे कम बात करूँगी और अपने या लोगों के बिहेवियर की बात जो है वो ज़्यादा करूँगी, ताकि आपको ये ना लगे कि बात आपकी हो रही है, बस कहीं कहीं लगे कि ओ हो कहीं ये मेरी बात तो नहीं हो रही। But as a student of political sociology, our focus is mainly on the political behavior. But it is a common thing that political behavior, from where it comes. Actually, it is the component of our general behavior. As human being, what we think, what we act, that is the that is our general behavior. Social behavior we can say. But when we think political aspect, but when we think about our vote, when we think to whom we have to vote, or what's our liking and disliking in context of politics or political developments or even political leadership. यानी बहुत सारे सवाल हैं ना। सियासी रवैया सिर्फ ये तो नहीं है कि हमने शाम को बैठकर कोई शो देख लिया, टॉक शो देख लिया और हमने उससे सीख लिया। हमें खुद भी सीखना होता है, हमें खुद भी समझना होता है कि सियासी तौर पर हमारी पसंद नापसंद, जिसका इजहार हम अपने वोट के ज़रिए करते हैं, कौन सी पार्टी हमें पसंद है, कौन सी लीडरशिप हमें पसंद है, ये बहुत सारे सवालात होते हैं। और इसी को समझने के लिए Political Sociology जो है वो भी हमें कुछ सिखाती है और समझाने की कोशिश करती है। That political behavior is the study of the way people think. अब लोग किस तरह से सोचते हैं, how people feel and act about politics. यानी इसका मतलब क्या हुआ कि पॉलिटिकल बिहेवियर के कुछ कंपोनेंट्स हैं, that how people think, feel and act about politics. सियासत के बारे में कैसे, अब आम तौर पर सियासत के बारे में हम बुरी बातें ही सोचते हैं, हालांकि सियासत या पॉलिटिक्स जो है ये बुरी चीज़ नहीं है। It is actually basically a key line factor which actually gives us.
The thinking about our own personality, our own self. हमारी शनाख्त कहाँ से आती है? हमें असल में सियासत ये सिखाती है। लेकिन चूँकि हमने सियासत को किसी और कॉन्टेक्स्ट में समझते हैं तो इस वजह से हम सियासत की अहमियत को भी आम तौर पर नज़रअंदाज करते हैं। तो political behaviour is an attempt to quantify and explain the influences that defines a person's political views, ideology and level of political participation. हम में से सियासत में कौन कितना हिस्सा लेता है? Our political participation is actually dependent on our training, our socialization. हमारी फैमिली ने, हमारे मुआशरे ने हमें पॉलिटिक्स के बारे में, हमारे रोल के बारे में which we can perform in politics क्या बताया, क्या सिखाया। अगर हमें यही नहीं पता कि हमारे रोल से ही सियासत में तब्दीली आ सकती है तो यकीनन हम अच्छे शहरी नहीं हैं। So political behaviour is the subset of human behaviour that involves politics and power. अब ये बात क्रिटिकल आ गई that politics is basically that how we can involve in politics and power. So over the few uh, years or decades, comparative political behavior has become a very data rich field of research. पूरी दुनिया में तो इस पर बहुत काम हो रहा है। फिलोसफर से लेकर प्रैक्टिशनर्स ये सब समझना चाहते हैं कि इंसानों के रवैये, जो सियासी रवैये हैं, उनके पीछे क्या वजूहात होती हैं। Because behavioral research has extended during a period of tremendous political change in the world. जैसे जैसे पिछली सदियों में चेंजेस आना शुरू हुई, वैसे वैसे ही इस पर रिसर्च भी शुरू हो गई। Political behavior in advanced industrial democracies has shifted in fundamental way during the later half of the 20th century. और फिर दुनिया के अंदर एक wave I, that is the third wave which is titled the wave of democratization. यानी जमहूरियत सिर्फ काफ़ी नहीं है, बल्कि जमहूरियत का मतलब जमहूरी रवैया है। अगर पूरी दुनिया के अंदर जमहूरी रवैये होंगे तो यकीनन उसी से ही जमहूरियत मजबूत होगी। अब ये वेव जो आई है, इसकी बुनियादी वजह क्या हुई?
जब नाइन्टीज़ में सेंट्रल एशियन स्टेट्स जो हैं वो कायम हुई, फिर एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका के अंदर बाकायदा तौर पर रियासतों ने, अफराद ने ये सोचना शुरू किया कि सिर्फ जमहूरियत को अगर एक निज़ाम के तौर पर देखा जाएगा तो वो काफ़ी नहीं है। तो जिस जमहूरियत को डेमोक्रेटाइजेशन का नाम दिया गया वो डिबेट है हमारे जमहूरी रवैयों की। तो यहाँ Political Sociology जिस बात पर ज़ोर देती है वो ये है कि अफराद का जो जमहूरी रवैया है, that is the key to success of the democratic system. यानी अगर हमने सियासी निज़ाम को कामयाब करना है तो हमें अपने जमहूरी रवैये को बदलना है, हमें अपने सियासी रवैये को बदलना है। और सियासी रवैया कब बदला जा सकता है? जब ये ज़्यादा मैच्योर होगा, जब हमें यह एहसास होगा कि हर इंसान की अहमियत है अपने निज़ाम के अंदर और हर फ़र्द अगर चाहे तो वो बेहतरी की तरफ निज़ाम जा भी सकता है। क्यों? क्योंकि आप, मैं, हम रिस्पॉन्सिबल हैं उस सोशल ऑडिट के लिए जिसकी कमी है पूरी दुनिया के अंदर, क्योंकि हम और आप मिलकर ही एक बेहतरीन सियासी रवैये को तश्कील देते हुए प्रोसेस ऑफ डेमोक्रेटाइजेशन को मजबूत कर सकते हैं।